हाई फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आप सभी के स्वागत है आज मैं कार्डिगन की डिजाइन लेकर आई हूं देखिए कितना सुंदर डिजाइन है इस डिजाइन से कार्डिगन कोटी या स्वेटर पर भी इसको डाल सकते हैं बहुत असानी से और बहुत ही प्यारा लगता है य और सीधे के तरफ से इस तरह है यह तो आज मैं इसी डिजाइन को आप सब के सब्सेयर करूंगी वीडियो पूरा देखिएगा ताकि समझ में आए कि कैसे बना हुआ है और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बे देखिए एक दो तीन यह तीन फंदा सिधा सिधा बून लिए अब यहां पर हम दो को एक करेंगे दो फंदा को लेकर एक करेंगे धागे अपने तरफ इस फंदा में हम फंदा देते हुए बूनेंगे फिर यहां पर धागे अपने तरफ अब यहां पर फिर हम दो को एक करे फंदा देते हुए इस तरीके से देखिए अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह नौ फंदा सिधा सिधा बुन लिए अब यहाँ पर देखिए दो को यह करना है नौ फंदा बुनने के बाद दो को यह करेंगे फिर इसमें हम फंदा देते हुए इस तरह बुनेंगे फिर देखिए यहाँ पर हम दो को यह करेंगे फंदा देते हुए इस तरीके से अब फिर हम यहाँ पर तीन फंदा सिधा सिधा बुनेंगे कि उल्टे साइड से पूरा रो उल्टा बुन के कम्पिलीट करना है इस तरह यह देखिए इसी तरह पूरा रो हम बुनेंगे अब सीधे के तरफ देखिए सीधे के तरफ क्या करेंगे यहाँ पर हम दो फंदा एक फंदा यह उल्टा बुनेंगे ऐसे और धागे पीछे अब यहाँ पर दो को एक करेंगे यहाँ पर हम दो को एक करेंगे और धागे अपने तरफ अब इस फंदा में हम फंदा देते हुए बुनेंगे ऐसे एक दो तीन यह तीन फंदा सिधा सिधा हो गया धागे अपने तरफ फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे फंदा देते हुए इस तरह अब यहाँ पर देख छे, साथ ये साथ फंदा उल्टा बुन लिए धागे पीछे अब फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे और फिर धागे अपने तरफ यहाँ पर फिर हम फंदा देते हुए बुनेंगे इसमें एक, दो, तीन ये तीन फंदा सिधा-सिधा बुन लिए धागे अपने तरब आप यहां पर दो को एह करना है और फिर देखिए कांच 7 विक्ष्छ इसको सिदह सिदह बुणकicação कंफलीट खले उल्टे साइड से पूरा रो उल्टा बुणकर कंफलीट करना है अब सीधे तरफ से देखिए इसको सीधे तरफ से हम इस तरफ बुनेंगे अब यहाँ पर यह देखिए एक दो यह दो फंदा सीधा अब हम इन दो फंदे को लेकर एक करेंगे अब यहाँ पर फिर फंदा जा रहा है इसमें हम फिर फंदा देंगे आइसे फिर देखिए इसको अब यहाँ पर फिर हम दो पर एक करेंगे फंदा देते हुए अब यहाँ पर एक फंदा सीधा बुनेंगे यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ फंदा सीधा सीधा हो गया अब देखिए इन दो फंदे को लेकर हम इद करेंगे और धागे अपने तरफ फिर हम इस फंदा में फंदा देते हुए बुनेंगे फिर धागे अपने तरफ अब यहाँ पर फंदा देते हुए हम दो को एक करेंगे और यहाँ पर तीन फंदा हम सीधा सीधा बुनेंगे उल्टे साइट से पूरी रो उल्टा बुनना है आप देखिए फिर सीधे के तरफ से सीधे के तरफ से इसको हम यहाँ पर देखिए एक फंदा उल्टा धागे पीछे अब फिर हम इन दो फंदे को लेका रेक करेंगे और यहाँ पर धागे अपने तरफ अब इस फंदा में फंदा देते हुए बुनेंगे फिर देखिए आप फिर धागे अपने तरब अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे फंदा देते हुगे अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ सोरी साथ फंदा उल्टा बुनेंगे फिर यहाँ पर हम दो को एक करेंगे इन दो फंदे को लेकर एक करेंगे फिर धागे अपने तरब अब इस फंदा में फंदा देते हुगे बुनेंगे एक दो तीन यह तीन फंदा सिधा धागे अपने तरब इस फंदा में हम यह देखिए दो को एक करेंगे फंदा देते के कॉप्म्पिलीट करें दूखए की एदिज़एंगे अब मुझा से सारेxic मुझा से 10 गो कि अब उल्टा करेंगे। दूएंप सीध्य तरफ से को चिथे तरफ से हम इस तरफ बनाएंगे फिर यहाँ पर यह देखिए अब इस पंदा को हम सीधा बुनेंगे इसको भी सिधा बुनेंगे अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन तीन फंदा सिधा अब इन दो फंदे को लेकर हम एक करेंगे और धागे अपने तरफ इस फंदा में फंदा देते हुए बुनेंगे फिर धागे अपने तरफ अब फिर हम यहाँ पर दो कोई करेंगे अब फिर देखिए सीधे के तरफ से सीधे के तरफ से अब क्या करेंगे हम यहाँ पर हम सीधा सीधा बुनेंगे एक दो तीन इसको लेकर चार हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह नौ फंदा सीधा हो गया अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे अब इसके बीच में हम निकालेंगे यह फंदा इस तरह की डिजैन हम इसके बीच में बनाएंगे अब यहाँ पर सेम इसी तरह इस तरह और यहाँ पर हम उल्टा बनाएंगे यहाँ पर भी उल्टा बनाएंगे तो इसको देखिए अब इसको लेकर यह दस हो गया अब हम यहाँ पर दो को एक करेंगे ऐसे सेम इसी तरह रिपीट करना है इसके जैसे यहाँ बनाना है अब देखिए यहाँ पर एक फंदा हम फंदा देते हुए बुन लिए फिर धागे अपने तरह और फिर यहाँ पर दो को एक करेंगे फंदा देते हुए और फिर अब यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह किनारे के लेकर दस हो गया अब देखिए सेम इसी तरह बनाना है यहाँ पर इस तरह यहाँ पर बनाना है तो देखिए यह बन के इस तरह आएगा यह देखिए यहाँ पर यह बना हुआ है पहले यहां यहां बना हुआ है फिर इसके बीच में यह उल्टा बना हुआ है अब उल्टे के उपर हम फिर इस तरह के पत्ति के जैसे बनाएंगे यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है उमीद करती हूँ आप सबको जरूर पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब अगर हमारे चैनल को नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे स्वस्त रहें खूस रहें फिर मिलती हूँ मैं कुछ नई अनके साथ